हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TETPOINT। आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं BLO द्वारा H2H सर्वे के मुख्य बिंदु क्या रहेंगे, BLO द्वारा डोर टू डोर किन किन बिंदुओं पर सत्यापन करना है, जानिए। आज हम इसी पर चर्चा करने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके, और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube Channel के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की। BLO द्वारा रजिस्टर संधारण अर्थात मेंटेन किया जाएगा। जो BLO में, BLO ऐप में दिया हुआ है रजिस्टर, उसको मेंटेन किया जाएगा, जितने बिंदु दिए हुए हैं। BLO द्वारा घर घर जाकर सत्यापन के दौरान क्या करना है, क्या क्या वेरीफाई करना है, देख लेते हैं। परिवार में 18 वर्ष से अधिक वे दिनांक 1/1/2025 को 18 वर्ष पूर्ण करने वाले सदस्यों की जानकारी लेना, और यदि वो 1/1/2025 को कोई मेंबर 18 वर्ष पूरी कर रहा है तो उसका आप फॉर्म 6 भरेंगे और BLO के, BLO ऐप के माध्यम से उसको फिलअप करेंगे। परिवार के अपंजीकृत पात्र सदस्यों का पंजीकरण BLO ऐप के माध्यम से करेंगे। और मृत मतदाता, स्थायी रूप से स्थानांतरित मतदाता के नाम विलोपन की कार्रवाई करना। तो ये हमें इस बात का भी सत्यापन करना है जब हम घर घर जाएंगे कि कोई मतदाता डेड तो नहीं हो चुका है, मृत तो नहीं हो चुका है, या वहाँ से पलायन तो नहीं कर चुका है, या किसी की शादी तो नहीं हो चुकी है किसी लड़की की, और यदि शादी हो चुकी है, ये 2-3 POINT होते हैं तो उनको हम उस पर भी कार्रवाई करेंगे, उसके लिए फॉर्म 7 भरेंगे। पंजीकृत सदस्यों के संबंध में यदि आवश्यक हो तो प्रविष्टि सुधार करना। तो यदि किसी के नाम, एड्रेस, एज या किसी के नाम में त्रुटि हो तो उसका भी हम करेक्शन करेंगे फॉर्म नंबर 8 के माध्यम से। मतदाताओं के मोबाइल नंबर एवं आधार नंबर संग्रहण वे अपडेशन। तो यदि किसी मतदाता का मोबाइल नंबर या आधार नंबर अपडेट नहीं है तो उसका भी अपडेट करना है।
परिवार में नवविवाहित महिलाओं का पंजीयन, शिफ्टिंग व प्रविष्टि सुधार। तो यदि परिवार में कोई नव विवाहित जोड़ा है, अर्थात कोई दुल्हन आई है, तो उसका आपको पंजीकरण करना है, उसका फॉर्म सिक्स भरना है। और 80 वर्ष से अधिक आयु वाले मतदाताओं का होम वोटिंग के उद्देश्य से डाटा संधारण करना। तो यदि आपके मतदाता सूची में कोई मतदाता 80 वर्ष से ऊपर है तो उसका आपको डाटा तैयार करना है, उस पर चिन्हित करना है आपको, क्योंकि उसके लिए आपको आगे भी ज़रूरत पड़ती है कि वहीं पर उसको वोट डालने की फैसिलिटी दी जाती है, तो इसलिए आपको इसका चिन्हित करना है। परिवार में किसी मतदाता के 40 प्रतिशत से अधिक दिव्यांगजन होने की स्थिति में मतदाता सूची में फ्लैगिंग। तो यदि किसी के परिवार में मतदाता कोई ऐसा है कि वो दिव्यांग है और उसकी दिव्यांगता 40 प्रतिशत से अधिक है, तो उस स्थिति में आप अपने मतदाता सूची में BLO ऐप में उसको आप अपडेट कर लेंगे। ट्रांसजेंडर की पहचान वे मतदाता सूची में उनकी समुचित प्रविष्टि करेंगे। और श्रमिक, सेक्स वर्कर्स, बेघर घुमंतु मतदाताओं की पहचान कर शत प्रतिशत पंजीकरण करेंगे। तो कुछ लोग घुमंतु होते हैं, कुछ मतदाता, कुछ उनका वर्क ऐसा होता है कि छः महीने यहाँ पर, छः महीने कहीं पर, कुछ श्रमिक ऐसे होते हैं, तो उनकी हमें पहचान करनी है और उनका हमें पंजीकरण करना है। विशेष रूप से कमज़ोर जनजाति समूह की पहचान कर शत प्रतिशत उनका हमें पंजीकरण करना है, उनकी वोट बनानी है, उनका अपडेशन करना है। और मतदाताओं को विभिन्न मोबाइल एप्लीकेशन यथा वी एच ए, सक्षम, ए सी आई, के वाई सी और ई विजिल आदि तथा टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर 1950 की जानकारी हमें मतदाताओं को देना है और हमें उनको जागरूक भी करना है। तो इस तरह से।